हाई नमस्कार दोस्तों तो कैसे आप लोग आप लोगों की दया दुगा से जो स्कूर्टर है वो हमें 6 मही को मिल गया था और हम तबर चस्ट एक्सपिरियेंस ले रहे हैं मैंने अब तक जो है स्कूर्टर को 300 mm चला दिया है और काफी एंजॉय कर रहा हूं इसे मैं यह मेरी स्ट्राइट की वीडियो है और मैं बताना चाहूंगा आज की कुछ नहीं नहीं अपटेट सो सबसे पहले बात करते हैं उन लोगों की जिनके डिस्पैचिस 30 अपरैल को लास्त है बट अभी तक डिस्पैच नहीं हुआ है और कुछ लोग यह बोल रहे हैं कि गवर्मेंट का तुम की का भी प्रोड़क्शन नहीं रोग र裡面 है आधी स्ट्रिक जरूर है कि जो भी फार इशूज आ रहे हैं यह क्यूं हो रहे हैं और इसके ऊपर 睡ब्ल्데 कि जो प्रॉपर जेस्टिफिकेशन उनको चाहिए और व्रापर जेस्टिफिकेशन के साथ साथ उनको जो है SDC में पहुंचता है तो SDC में पहुंचने के बाद ही वो लोग स्कूटर को दिखाते हैं कि यह स्कूटर जो है डिस्पैच हो चुका है सेकंड चीज यह है कि कई चांसिस में इनका जो रिजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो बहुत अजीब है रिजिस्ट्रेशन प्रोसेस अजीब इसलिए है क्योंकि हो सकता है कि आपका स्कूटर का एरिया बैकवर्ड आपका पढ़ने के कारण या फिर कहीं और तो यह स्कूटर टेंपरेरी रिजिस्ट्रेशन कहीं और से करा देते हैं बीटा वर्जन 2.0 वो 100 लोगों में पट चुका है और जैसे मैंने बूला था हाली में आप देखेगा 15 तारीक के बाद जरूर कोईने कोई अपडेट आएगी और इसका रोलाउट जो है वो जून में स्टार्ट हो जाएगा सभी लोगों के लिए तो अभी 100 लोग जो है इसक में क्या बग्स हैं और क्या इशूस हैं तो इसके रिगार्डिंग जो है अभी वर्किंग है मैंने भी अपनी स्कूटर में यह चीज बहुत जादा फील करी कि जिसे साब से इसमें हार्डवेर दे रखा है उस इसाब से जो है सॉफ्ट्वेरिकल इशूस जो है वो मिसिंग नैविगेशन और यह चीज सर्च में बहुत जादा अब मिसिंग है तो अच्छी लगी वीडियो तो लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा